गरीबी के हालातों से जूचताई शक्स पीपली खुर्द का रहने वाला हकुरा मीना है इसका पूरा दिन खेत खलीहान में ही गुजर चाता है बारिश कम होने से इने फसल कम होने का सामना करना पड़ता है और शादी ब्याह के बढ़ते खर्चे इनके आर्थिक हालात को और खराब कर देते हैं मेरे गाओं में पाने की कमी की वज़े से हम साल बर में एक ही बार खेती कर सकते हैं उसी फसल से हम साल बर का गर का खर्चा सलाते हैं एसे कमजोर हालात में हकुराम को शादी का उपहार दिया नारायन सीवा सस्था ने उसका निशुल्क विवाह संपन्द करवा कर मुझे कैसे पता सला कि नारायन सीवा सस्था में गरीब परिवार की सादी निशुल्क में करवाते हैं और मैं वहाँ से गया एक फॉरम बरा वहाँ से मेरको गर गाड़ी लेने के लिए आई और वहाँ से दिल्ली ले गए और हमारी सादी बड़ी दूमदाम से करवाई और बरतन एवं कपड़े दिये शादी की सौगात मिलने के बाद पती पत्नी जिन्दगी के रास्तों पर बड़े ही आत्मविश्वास और होसले के साथ आगे बढ़ते हैं और खेत खलीहान के कामों को भी बड़ी जिम्मेदारी से पूरा करते हैं इसमें वे जी जान से जुटे रहते हैं साथी पत्नी भी घर का काम बड़ी लगन से करती है अपनी शादी के लिए पती-पत्नी संस्थान का आभार व्यक्त करते हैं मेरी साथी हुई है एक साल तीन मिने हो गए और एक मेरा बच्चा है और में बहुत कुछ हूँ इसलिए नारण सेवा को दिनने वाद अपनी बहुत करते हैं